आज Aloo Puri बनाएँगे। उसके लिए हमें तीन उबले आलू का इस्तेमाल करेंगे। उसको तीन उबला हुआ आलू को हम लोग ले लिए हैं और उसको अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे ताकि आटा जब हम इसका बनाएँ तो बहुत ही स्मूथ बने, कहीं पे गांठ ना रहे। इसमें हम लोग दो हरी मिर्च, धनिया पत्ता थोड़ा सा, आप मिर्च कम खाती हैं तो कम भी डाल सकती हैं, ज़्यादा खाती हैं तो ज़्यादा डाल सकती हैं और बहुत ही बारीक मिर्च को काटें। इस तरह से अच्छे से हम लोग मिर्च को एकदम पतला पतला सा मिर्च हम लोग काटेंगे। अब धनिया पत्ता को भी इसी से, ताकि बहुत ही बारीक कटाए, ये वाला कैंची से बहुत ही बारीक बारीक कटा जाता है। अब इसमें थोड़ा सा हम लोग Ajwain डालेंगे, थोड़ा सा हाथ से क्रश करके। एक टीस्पून नमक डालेंगे, फिर एक बॉल आटा डालेंगे, आटा सौ ग्राम है। और इसको बहुत ही अच्छे से मिलाएँगे। आलू में जितना अच्छा से इसको मसलिएगा, आपको ये आटा बनते हुए चला जाएगा। और लास्ट में जब ये पूरा अच्छा से देखिए, पूरा अच्छा से बनते हुए चला गया, अब एकदम हल्का सा इसमें पानी डाल करके एकदम हल्का सा पानी डालेंगे और इसका डो बहुत ही अच्छे तरह से तैयार हो जाएगा। पहले आप अगर पानी डाल दीजिएगा तो आटा बहुत गीला हो जाएगा, फिर इसका पूड़ी अच्छा नहीं बनेगा। इस तरह से इसको मसलते जाएँगे। अगर आप पहली बार आटा गूंद रही हैं तो आपको गूंदने में कम से कम दस मिनट तो ज़रूर लग जाएगा। हम लोग को पाँच मिनट लग जाता है इस तरह का आटा गूंदने में। अब थोड़ा सा इसमें सरसों तेल डाल करके अच्छे से मिला लेंगे। आप जो तेल डालिए, घी भी डाल सकते हैं, तेल भी डाल सकते हैं, रिफाइंड भी डाल सकते हैं, जो आपको डालने का मन हो आप जो तेल यूज़ करती हैं उसको डाल के अच्छे से गूंद लीजिए एकदम। और इसको हम लोग थोड़ा सा पाँच छः मिनट छोड़ देंगे इसको रेस्ट करने के लिए और फिर इसका पूड़ी बनाएँगे। देखिए पाँच छः मिनट हो गया। इधर मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया गर्म होने के लिए। अब हम लोग अच्छे से इसका पूड़ी बनाएँगे। आप जैसा पूड़ी बेल सकती हैं, एकदम गोल चाहिए आपको तो थोड़ा सा इसको किसी चीज़ से काट लीजिए, नहीं तो आप जैसा आराम से ये पूड़ी बन जाएगा। और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है ये पूड़ी खाने में। इस पूड़ी को आप ऐसे भी खा सकती हैं।
देखिए, चार पांच पूड़ी मैंने बेल के रख लिया है इस तरह से। अब इसको हम लोग तलेंगे। बहुत झटपट बन जाता है पूड़ी। पूड़ी आप लंच में ले जाइए, बच्चे को दीजिए, बच्चे तो ऐसे भी खा लेते हैं पूड़ी को। आलू की पूड़ी खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, बड़े बूढ़े सब खाते हैं ऐसे। इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा देखिए, इस तरह से गोल्डन कर करके निकालिए पूड़ी। और पूड़ी बनाने के लिए आँच पूरा चाहिए, फुल आँच पर इसको बनाइए। कम कर देंगी तो वो अच्छा से नहीं आपका पूड़ी बनेगा। हो गया, अब हम लोग इसका प्लेटिंग भी करके दिखाते हैं आपको। पूड़ी तो मेरा छना गया है। आप भी कभी बना करके इसको खा के देखिए, बहुत टेस्टी लगेगा खाने में। बच्चे तो हमेशा ही बनाने के लिए बोलेंगे आपको। देखिए कितना अच्छा हुआ है ना पूड़ी। मैंने आम लिया है, खीर लिया है, चना मसाला लिया है और पूड़ी को इस पर सर्व करेंगे क्योंकि aadra भी चल रहा है। हम लोग के यहाँ बिहार में एक पर्व होता है aadra, वो चल रहा है, उसी के उपलक्ष्य में है ये।